ધોરણ બાર કોમર્સનું પરિણામ જાહેર થતાં તમામ વિદ્યાર્થીઓમાં ઉત્સાહ જોવા મળી રહ્યો છે. ત્યારે અમદાવાદ ખાતે આવેલ ઓમ શાંતિ વિદ્યાલયમાં પ્રથમ, દ્વિતીય અને તૃતીય સ્થાને ઉત્તીર્ણ થયેલ વિદ્યાર્થીઓનું સન્માન કરવામાં આવ્યું હતું. આ કાર્યક્રમમાં વિદ્યાર્થીઓના માતા પિતા પણ હાજર રહ્યા હતા, તેમજ સ્કૂલના સંચાલકો દ્વારા તેમનું સન્માન કરવામાં આવ્યું હતું.
मेरा रिजल्ट 99.30 आया है, मेरे को बहुत खुशी हो रही है, मेरा इतना अच्छा रिजल्ट आया है।
આગળ આગળ શું પ્લાનિંગ છે?
आगे मेरे को बैंक मैनेजर बनना है, मेरे को बैंकिंग की लाइन में जाना है। मैं दिन में सोलह घंटे पढ़ती थी और मेरे सर टीचर सबका मेरे लिए बहुत सपोर्ट रहा है, सबने बहुत मेहनत की, इसलिए मैं इतना अच्छा नंबर ला पाई और मेरे घर पे मेरे मम्मी पापा ने भी मेरे को बहुत सपोर्ट किया है।
मुझे बहुत खुशी हो रही है कि अब मेरा सेकंड रैंक है। स्कूल वालों ने बहुत मेहनत करवाई, घर पे भी पढ़ाई की, मम्मी पापा ने बहुत सपोर्ट किया, स्कूल में सर टीचर्स ने बहुत सपोर्ट किया, मुझे बहुत खुशी हो रही है। आगे मैं सीए करना चाहूँगी।
मुझे बहुत खुशी हुई कि मेरे इतने अच्छे परसेंटेज और परसेंटाइल दोनों बने और सर टीचर ने भी हमें हमें पढ़ाई के लिए बहुत सपोर्ट किया, जिससे हमारे अच्छे नंबर आ सके और सर टीचर ने भी बहुत मेहनत की, साथ ही साथ हमारे पेरेंट्स का भी बहुत सपोर्ट रहा है। आगे आगे चल के मैं मैं आईएएस ऑफिसर बनना चाहती हूँ, मेरा एक यही एक गोल है।
સ્કૂલમાં વિદ્યાર્થીઓને તમામ પ્રકારની પેપર લખવાની તાલીમ તેમજ સારા માર્ક્સ કઈ રીતે લાવવા તે અંગે તાલીમ આપી સ્કૂલના સંચાલકો અને ટીચરે મહત્વનો ફાળો આપ્યો હતો. સ્કૂલની સાથે સાથે વિદ્યાર્થીઓને ઘરેથી પણ પ્રેક્ટિસ અને યોગ્ય માર્ગદર્શન આપવા તે ખૂબ જ મહત્વનું છે, જેથી વિદ્યાર્થીઓમાં ડર ના રહે અને સારા ગુણથી પાસ થાય. તો તમામ વિદ્યાર્થીઓના માતા પિતાએ પણ આ રિઝલ્ટથી ગર્વની લાગણી અનુભવી હતી.
हमें बहुत अच्छा लगा हैगा हमारी लड़की पहला नंबर लाई और है ना स्कूल टीचर का सबका मेरे मेरे को गर्व है कि उनने लोगों ने बहुत हमारी लड़की के साथ में मेहनत की है और है ना मेरे को बहुत अच्छा लगता है कि मेरी लड़की अगर स्कूल की तरफ से आप लोग की सबकी तरफ से सपोर्ट मिले तो मैं पढ़ाऊँ।
आज हमारा जो बारहवीं का रिजल्ट आया है उसमें जो बच्चे ने 99 पॉइंट जो थ्री जीरो जो परसेंट लाइन लाया है और जो पांच बच्चे जो हैं उनका रिजल्ट देख करके हमें बहुत खुशी हो रही है कि मतलब कि इस एरिया में स्लम स्तर के बच्चों में इतना अच्छा रिजल्ट आया है। तो हमारे स्कूल का ये राज है कि हम लोग क्या करते हैं कि दिस दिसंबर तक में पूरा कोर्स उनका कंप्लीट करा देते हैं। उसके बाद उन बच्चों को हम लोग जनवरी और फरवरी दो महीना उनको कम से कम पंद्रह पंद्रह पेपर का जो है प्रैक्टिस करा देते हैं और यहाँ स्कूल में ही उनको बैठ कर हम पेपर लिखाते हैं दिसंबर तक, जिससे कि उनको क्या हो जाता है कि प्रैक्टिस लिखने का जो डर है, पेपर लिखने का जो डर है वो क्या हो जाता है, दूर हो जाता है और परीक्षा के अंदर वो कॉन्फिडेंस से पेपर लिख सकते हैं। और टाइम मैनेजमेंट उनको सिखा देते हैं कि भाई आपको जो तीन घंटे का जो पेपर है उसको आप कम समय में कैसे पूरा कर सकें और परीक्षा के अंदर उसको वापस आप जो लिखा है वो पेपर उसको फिर से आप देख सकें। हमारा जो स्टाफ है वेल एजुकेटेड है और बहुत एक्सपीरियंस टीचर हैं जो बच्चों को जो है गाइडेंस देते हैं कि भाई आपको परीक्षा के समय कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना है, पेपर के अंदर कैसे पेन का यूज करना है कि दो कलर का पे, पे आप पेन यूज कीजिए कि जिससे कि आपका जो है वो कंटेंट उभर करके आवे, एग्जामिनर को इजी दिखे और उनको टाइम मैनेजमेंट सिखाते हैं, उनको डर दूर करते हैं और जो भी उनको वीक पॉइंट है वो क्लियर कराते थे हमारे टीचर्स।
और परीक्षा में कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना है, वो सब पूरा टीचर्स उनको अच्छी तरह से गाइड करते हैं। दूसरे बच्चे जो हैं, जो बारहवीं के जो बच्चे हैं, हम उनको यही कहेंगे कि आप लोग कंटेंट जो है उस पर आप प्रॉपर ध्यान दीजिए, अपने टीचर्स जो उनको सलाह देते हैं उनको ध्यान दीजिए, पेरेंट्स जो उनको बातें कहते हैं उनको ध्यान रखें वो लोग, कि जिससे कि वो अच्छा रिजल्ट निकल सके और भविष्य में वो आगे बढ़ सकें। आ, मैं खास करके पेरेंट्स ये बात करूँगा कि जिसके रिजल्ट अच्छे आए हैं उन बच्चों को आप थोड़ा सा, अगर मान लीजिए आपकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर मान लो वीक है तो आप बच्चों को आगे बढ़ाइए, उनको पढ़ाइए, क्योंकि यही बच्चे जो हमारे देश के भविष्य हैं। और जो बच्चों के मार्क्स कम आए हैं उनको ऐसा डर लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जिसके मार्क्स कम हैं उनके लिए भी आगे बहुत सारे ऐसे कोर्सेज़ हैं कि जिससे कि वो अपना फ्यूचर अच्छा बना सकते हैं। और पेरेंट्स को मैं यही कहूँगा कि आप अपने बच्चों को सपोर्ट कीजिए और उनको आगे बढ़ाइए। कि जो बच्चों के मार्क्स कम आए हैं वो लोग क्या है कि आत्महत्या की तरफ जाते हैं या मतलब डीमोटिवेटेड हो जाते हैं, तो मैं उन बच्चों को ये कहूँगा आप डीमोटिवेट ना होइए, क्योंकि कई ऐसे जो हैं वैज्ञानिक हैं, बहुत से ऐसे महापुरुष हैं कि जो अपने जीवन में वो लोग क्या है फेल हुए हैं, लेकिन उन्होंने क्या किया है कि फिर से मेहनत करके वे आगे बढ़े हुए हैं और आज उनका समाज में और इस दुनिया में उनका नाम है कि वो फेल हुए हैं लेकिन आगे बढ़े हैं। तो जो बच्चे फेल हैं या मतलब कि जिसके नंबर कम आए, उनके पेरेंट्स से भी उन बच्चों से मैं ये कहूँगा कि वे लोग घबराएं नहीं और नेक्स्ट जो है अगला जो हम कहते हैं कि जो भी उनका फ्यूचर है उसको करियर आप थोड़ा अच्छा पसंद कीजिए, तो क्या होगा कि और भी कोर्सेस हैं आपके लिए, तो आप वो कोर्स के अंदर जाइए और अच्छा तैयारी कीजिए और आगे बढ़िए। तो डीमोटिवेट ना होइए और ऐसा कोई गलत कदम ना उठाएं।
Bureau report, NS Gujarat news, Ahmedabad.